दोस्तों नमस्कार, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। सुबह के छः बजे देखिए आप लोग हर रोज़ यहाँ पर क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, jharkhand Gk Paper की तैयारी कर सकते हैं। कुल मिलाकर हम लोग यहाँ पर पचास क्वेश्चन का टेस्ट लगाएंगे और साथ में दोस्तों यहाँ पर लोग यहाँ पर देखिए jharkhand Gk रिवीजन भी यहाँ पर देखिए कराया जाएगा। पूरा झारखंड आप लोग को जो है रिवीजन करा दिया जाएगा इन पचास क्वेश्चन में से। बिल्कुल आप लोग जो है वीडियो को अच्छे तरीके से जरूर पूरा देखिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार योजना के दायरे में आते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपको बताना सरकारी विद्यालय, सरकारी सहायता प्राप्त विद्यालय, निजी विद्यालय, या फिर देखिए उपरोक्त सभी। इसका देखिए सही आंसर होगा डी नंबर, यानी इसमें उपरोक्त सभी इसका देखिए सही आंसर होगा। ठीक है, मुख्यमंत्री स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार योजना दोस्तों ध्यान रखिएगा, यह दो हज़ार उन्नीस में स्टार्ट किया गया। ठीक है, राज्य सरकार द्वारा देखिए दो हज़ार उन्नीस में स्टार्ट किया गया। इस योजना का प्रमुख उद्देश्य था कि विद्यालयों में स्वच्छता अभियान को जो है बढ़ावा देना तथा बच्चों को स्वच्छता के प्रति जागरूक करना इस योजना का जो है उद्देश्य था। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकेंड देखेंगे। झारखंड राज्य में कितने न, झारखंड राज्य में कितने नगर निगमों की स्थापना की गई है? देखिए इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों, ध्यान रखिएगा सी नंबर, ठीक है, नौ। अब तक दोस्तों आप लोग का झारखंड जो है, आप झारखंड राज्य में देखिए नौ नगर निगमों की स्थापना की गई है। दोस्तों यहाँ पर देखिए कौन कौन सा है, रांची है, धनबाद है, देवघर है, आदित्यपुर, चास, चास नगर निगम, मेदिनी नगर निगम, हजारीबाग नगर निगम, मानगो नगर निगम, गिरिडीह नगर निगम। ये दोस्तों नौ है कुल मिलाकर आप लोग का जो है नगर निगम की स्थापना किया गया है, जिसमें दोस्तों देखिए रांची नगर निगम की स्थापना पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ उनासी को देखिए किया गया है। ठीक है, ध्यान रखिएगा पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ उनासी को जो है रांची नगर निगम की स्थापना किया गया है। उसी तरह से आदित्यपुरा जो कि जमशेदपुर में है जम नगर निगम, ठीक है, आदित्यपुरा नगर निगम जो कि सात फरवरी दो हज़ार पंद्रह को किया गया। उसी तरह से ध्यान रखिएगा चास नगर निगम आप लोग का जो है नौ फरवरी दो हज़ार पंद्रह को किया गया है। ठीक है, तो आप लोग ध्यान रखिएगा इन सभी नगर निगमों को। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए सर क्वेश्चन नंबर ये थ्री है, नंबर में थोड़ा प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर ये थ्री है, ठीक है, झारखंड राज्य के किस प्रमंडल में अनुमंडलों की संख्या न्यूनतम है? तो देखिए इसका सही आंसर होगा कोल्हान प्रमंडल में। ठीक है, डी नंबर इसका जो है राइट आंसर होगा दोस्तों, ध्यान रखिएगा कोल्हान प्रमंडल में अनुमंडल की संख्या बात करें तो यहाँ पर देखिए सात अनुमंडल है और दोस्तों यहाँ पर जो है तीन जिला है। ठीक है, सात अनुमंडल, तीन जिला और अड़तीस प्रखंड आप लोग का जो है कोल्हान प्रमंडल में है। यहाँ पर देखिए पलामू प्रमंडल आप लोग का ऑप्शन में दिया हो तो ये ध्यान रखिए यहाँ पर जो है आठ प्रमंडल है, तीन जिला है और पचास प्रखंड है। ठीक है, कोल्हान प्रमंडल में और पलामू प्रमंडल में जो है तीन तीन जिला है, ध्यान रखिएगा सबसे कम तीन तीन जिला है। और यहाँ पर देखिए प्रखंड की संख्या देखिए पलामू का जो है पचास प्रखंड यहाँ पर देखिए आप लोग का है पलामू प्रमंडल का, और यहाँ पर देखिए कोल्हान प्रमंडल का जो है अड़तीस प्रखंड है। यहाँ पर देखिए अनुमंडल की बात करें पलामू पलामू में देखिए आठ अनुमंडल हैं और कोल्हान में देखिए सात अनुमंडल है। उसी तरह से यहाँ पर देखिए संथाल परगना में अनुमंडल की संख्या कितनी है तो ध्यान रखिए सात अनुमंडल की संख्या आप लोग का देखिए सॉरी नौ अनुमंडल की संख्या आप लोग का जो है संथाल परगना में है। ठीक है, अनुमंडल की संख्या बात करें संथाल परगना में तो नौ है और छः दोस्तों आप लोग का देखिए यहाँ पर जो है जिला है। ठीक है, छः जिला आप लोग का संथाल परगना के अंतर्गत आता है और पचास जो है प्रखंडों की संख्या है। उत्तरी छोटा नागपुर में बात करें देखिए आप लोग का यहाँ पर तेरह जो अब यहाँ पर देखिए तेरह जो आप लोग का ध्यान रखिएगा अनुमंडल की संख्या तेरह है।
उत्तरी छोटा नागपुर का देखिए जिलों की संख्या बात करें तो सात है और बहत्तर प्रखंड है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आप लोग का देखिए फोर है, निम्नलिखित में से तो उस तरह दोस्तों हम लोग यहाँ पर देखिए बात करें तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा आप लोग का जो है कुल मिलाकर जो है पैंतालीस अनुमंडल है, ठीक है, पैंतालीस अनुमंडल है झारखंड में कुल मिलाकर। और यहाँ पर जिलों की संख्या देखिए चौबीस है झारखंड में कुल मिलाकर, दो सौ तिरसठ आप लोग का जो है प्रखंड है। यहाँ पर चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग यहाँ पर फोर देखेंगे, निम्नलिखित में से किसे झारखंडी हिंदी साहित्य का प्रथम नाटक माना जाता है? तो देखिए निम्नलिखित में से किसे झारखंडी हिंदी साहित्य का प्रथम नाटक यहाँ पर जो है माना जाता है, आपको बताना है। ये क्वेश्चन नंबर आप लोग का देखिए फोर है, डी नंबर इस पर राइट आंसर होगा, जो कि ग्रह का फेर सही आंसर होगा, ठीक है। तो ध्यान रखिए इसमें ग्रह का फेर देखिए इसमें जो है राइट आंसर होगा, ठीक है, जो कि झार-, झारखंड हिंदी साहित्य का जो है प्रथम नाटक माना जाता है झारखंड का, ठीक है, ग्रह का फेर को। दोस्तों कुछ हम इंपॉर्टेंट मतलब कुछ महत्वपूर्ण प्रमुख कवि तथा उनकी रचनाएं हम आपको देखिए बताना चाह रहे हैं यहाँ पर, ध्यान रखिए इसमें, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ध्यान आप लोग रखिएगा। देखिए यहाँ पर जो है आदि धर्म दोस्तों, ठीक है, आदि धर्म जो कि यहाँ पर देखिए रचनाकार कौन है आदि धर्म का, ठीक है, आदि धर्म का, आदि धर्म का देखिए रचनाकार ध्यान रखिएगा रामदयाल मुंडा है, ठीक है। उसी तरह से कोचे कड़वा जो कि नाटक है, इसके दोस्तों रचनाकार की बात करें तो देखिए सोलेमान मुर्मू जो आप लोग का देखिए कोचे कड़वा जो कि नाटक है, सोलेमान मुर्मू इसके मुर्मू इसका जो है रचनाकार है, ठीक है। खेरवाल बांसो धोरोम पुथी, ठीक है, खेरवाल बांसो धर्म पुथी का रचनाकार दोस्तों ध्यान रखिएगा मांझी रामदास टुडू है। उसी तरह से देखिए अरण्य अधिकार का देखिए रचनाकार कौन है, तो देखिए महादेव महाश्वेता देवी, ठीक है, ध्यान रखिए महाश्वेता देवी जो है अरण्य, अरण्य अधिकार के जो है रचनाकार है। झारखंड, झारखंड कौशल आवर ग्रेव्स जो कि इसमें विक्टर दास इसके देखिए रचनाकार है। मरांग घोड़ा नीलकंठ हुआ का रचनाकार सब महुआ मांझी है। देखिए इन सब जितना भी बुक हम आपको बताएं दोस्तों ध्यान रखिएगा इन सभी बुक को जो है एग्जाम में पूछा जाता है, इसलिए दोस्तों आप लोग हम आपको देखिए महत्वपूर्ण। देखिए अगला क्वेश्चन है झारखंड में विकसित राजमहल ट्रैप का विस्तार मूलतः आपको देखिए बतानी है। इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा दोस्तों, ध्यान रखिएगा बी नंबर, ये क्वेश्चन नंबर फाइव है, ठीक है, बी नंबर सही आंसर होगा, उत्तरी पूर्वी भाग इसमें जो है राइट आंसर होगा। दोस्तों ध्यान रखिए राजमहल ट्रैप दोस्तों जो कि जुरेसिक काल में देखिए इसका निर्माण हुआ था, लावा के बहाव से जो है राजमहल ट्रैप का देखिए निर्माण हुआ था, ठीक है। इन चट्टानों के यहाँ इन चट्टानों का देखिए अपक्षयन के परिणाम से दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखिएगा लेटेराइट एवं बॉक्साइट का देखिए निर्माण हुआ, ठीक है, लेटेराइट एवं बॉक्साइट चट्टान का निर्माण हुआ दोस्तों, ठीक है। राजमहल ट्रैप का देखिए इन चट्टानों का जो है अपक्षयन के परिणाम स्वरूप ध्यान रखिएगा लेटेराइट एवं बॉक्साइट के चट्टानों का जो है निर्माण हुआ। राजमहल ट्रैप का दोस्तों यहाँ पर देखिए विस्तार हम लोग बात करें झारखंड में तो ध्यान रखिएगा उत्तर पूर्वी भाग में है, जो कि उत्तर पूर्वी भाग यानी साहेबगंज के पूर्वोत्तर भाग तथा पाकुड़ के जो है पूर्वी भाग में है। इसकी दोस्तों ऊंचाई की बात करें तो ध्यान रखिएगा राजमहल ट्रैप की ऊंचाई नौ सौ से ग्यारह सौ मीटर तक है, इसका देखिए ऊंचाई है।
आइए अगला क्वेश्चन देखिए, राजमहल पहाड़ी क्षेत्र का विस्तार आपको बताना है लगभग में कितनी है। देखिए सो आप लोग क्वेश्चन रिवीजन मतलब ये आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना, ये राजमहल ट्रैप है ये, ठीक है, और ये राजमहल पहाड़ी की बात हो रही है। तो देखिए आपको बताना है राजमहल पहाड़ी क्षेत्र का विस्तार आपको बताना है। इसमें देखिए सही आंसर होगा 2000 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र है, इसमें देखिए सही आंसर होगा। ध्यान रखिए ये क्वेश्चन नंबर आप लोग का दोस्तों सिक्स है, ठीक है। राजमहल पहाड़ी का विस्तार दोस्तों जो कि दुमका, देवघर, गोड्डा, पाकुड़, साहेबगंज जिले तक है, ठीक है। दुमका, देवघर, गोड्डा, पाकुड़, साहेबगंज जिले तक देखिए राजमहल पहाड़ी का देखिए विस्तार है, ठीक है। इस क्षेत्र में देखिए हम लोग बात करें तो यहाँ पर इस, इस क्षेत्र में देखिए स्थित राजमहल की पहाड़ी बिहार के कैमूर पहाड़ी तक, बिहार के कैमूर क्षेत्र तक देखिए विस्तृत है, ठीक है। ध्यान रखिएगा बिहार के जो है कैमूर मतलब कैमूर पहाड़ी क्षेत्र तक यह जो है विस्तृत है राजमहल पहाड़ी, ठीक है। समुद्र तल से इसकी ऊंचाई देखिए बात करें राजमहल पहाड़ी के समुद्र तल से ऊंचाई तो डेढ़ सौ से लेकर के तीन सौ मीटर तक देखिए इसके जो है समुद्र तल से ऊंचाई है। इस क्षेत्र में नोकली पहाड़ी का स्थानीय नाम जो है टोंगरी है, ठीक है। नोकली पहाड़ी का जो है स्थानीय नाम क्या है दोस्तों, तो टोंगरी है। और देखिए गुम्बदनुमा पहाड़ियों को जो है डोंगरी कहा जाता है, ठीक है। गुम्बदनुमा पहाड़ी को जो है डोंगरी कहा जाता है। चाईबासा का मैदान जो है इस क्षेत्र का सर्वप्रमुख मैदानी क्षेत्र है। राजमहल पहाड़ी क्षेत्र का ध्यान रखिएगा, चाईबासा का मैदान इस क्षेत्र का सर्वप्रमुख जो है मैदानी क्षेत्र है। अगले क्वेश्चन देखिए, बराकर नदी का मुहाना आपको देखिए बताना है। ये क्वेश्चन नंबर देखिए आप लोग का सेवन है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर सेवन है, बराकर नदी का मुहाना आपको देखिए बताना है। इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर होगा बी नंबर, जो कि बी नंबर यानी दामोदर नदी, ठीक है। ध्यान रखिए तो दामोदर नदी, बराकर नदी का मुहाना कहाँ है, तो देखिए दामोदर नदी इसमें जो है सही आंसर होगा, ठीक है। आप लोग ध्यान रखिए इसके उद्गम क्षेत्र की बात करें, कहाँ से देखिए बराकर नदी निकलती है, तो हजारीबाग का पठार से दोस्तों बराकर नदी देखिए आप लोग का निकलती है। इसकी लंबाई की बात करें तो देखिए दो सौ पच्चीस किलोमीटर जो है बराकर नदी की कुल लंबाई है। अफवाह क्षेत्र की बात करें देखिए हजारीबाग, गिरिडीह, धनबाद इसका जो है अफवाह क्षेत्र है। इस नदी का जो है उल्लेख दोस्तों देखिए बौद्ध एवं जैन साहित्य में भी मिलेगा। दोस्तों हम लोग यहाँ पर देखिए जैसे कि आप लोग को ऑप्शन में दिया हुआ था कि दामोदर नदी, चलिए हम लोग दामोदर नदी के बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट नदी है ये, ठीक है। दामोदर नदी जो कि टोरी लातेहार छोटा नागपुर पठार से देखिए निकलती है और यहाँ देखिए कहाँ पर जा करके मिल जाती है तो हुगली नदी दोस्तों, ठीक है, जो कि पश्चिम बंगाल में यह पड़ता है, पश्चिम बंगाल में देखिए पड़ता है, ठीक है, हुगली नदी, वहाँ पर जा करके मिल जाती है। और दोस्तों ध्यान रखिएगा इसकी जो कुल लंबाई की बात करें तो पाँच सौ बानवे किलोमीटर है। मील में बात करें तो ध्यान रखिए तीन सौ अड़सठ मील है दोस्तों, ठीक है। मील में बात करें तो तीन सौ अड़सठ मील है, जो कि कुल लंबाई पाँच सौ बानवे किलोमीटर है। झारखंड में जैसे दामोदर नदी की लंबाई की बात करें तो दो सौ नब्बे किलोमीटर है, ठीक है। झारखंड की कुल लंबाई है दामोदर नदी में, दामोदर नदी की। अफवाह क्षेत्र की बात करें तो ध्यान रखिएगा अफवाह क्षेत्र झारखंड में बारह हज़ार आठ सौ किलोमीटर देखिए इसकी अफवाह क्षेत्र है झारखंड में, और ये मतलब कई क्षेत्रों में देखिए फैला हुआ है, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं यहाँ पर देखिए एक और नदी है स्वर्णरेखा नदी। स्वर्णरेखा नदी जो कि ये इसका जो है आ, मतलब उद्गम क्षेत्र देखिए बात करें नगड़ी छोटा नागपुर पठार रांची से देखिए निकलती है और बंगाल की खाड़ी में जाकर के जो है मिल जाती है। स्वर्णरेखा नदी की लंबाई की बात करें चार सौ सत्तर किलोमीटर है। इस नदी इस नदी के रेत में देखिए सोना का जो है अंश पाया जाता है दोस्तों, ठीक है।
देखिए इसमें आप लोग का ऑप्शन दिया हुआ है, देखिए उत्तरी कोयल नदी जो आप लोग का देखिए एक और ऑप्शन दिया हुआ है, पर ध्यान रखिएगा उत्तरी कोयल नदी जो कि रांची पठार का जो है मध्य भाग से यानी पिस्का के पास देखिए जो है निकलती है और मुहाना दोस्तों ध्यान रखिए सोन नदी में जाकर के जो है मिल जाती है उत्तरी कोयल नदी। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग का झारखंड स्थित इनमें से किस झील का निर्माण 1831 ईस्वी में ब्रिटिश सरकार द्वारा देखिए कराया गया था? तो चलिए आप लोग को आंसर देना है, ध्यान रखिए दोस्तों ये क्वेश्चन नंबर आप लोग का एट है। तो देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा दोस्तों हजारीबाग झील, ठीक है, बी नंबर आप लोग आप लोग का जो है इसमें देखिए राइट आंसर होगा, ठीक है। झारखंड स्थित इनमें से जो है किस झील का निर्माण जो अठारह सौ इकतीस इसमें ब्रिटिश सरकार द्वारा कराया गया था, तो हजारीबाग झील देखिए इसमें जो है आप लोग का राइट आंसर होगा। दोस्तों यहाँ पर देखिए आप लोग का ऑप्शन दिया है तोपांची झील, तोपांची झील जो कि आप लोग ध्यान रखिएगा दोस्तों, यह झील देखिए दो सौ चौदह एकड़ में देखिए ये दो सौ चौदह एकड़ क्षेत्र में जो है विस्तृत है, ठीक है। तोपांची झील आप लोग का जो है दो सौ चौदह एकड़ क्षेत्र में देखिए विस्तृत है, ठीक है। आप लोग का देखिए ऑप्शन दिया डिमना झील, डिमना झील दोस्तों जो कि देखिए जमशेदपुर में स्थित है। यह झील देखिए दालमा वन्यजीव अभ्यारण्य के पास जो है अवस्थित है। डिमना झील दोस्तों ध्यान रखिएगा आप लोग का जो है जमशेदपुर में स्थित है। यह झील दोस्तों जो कि दालमा वन्यजीव अभ्यारण्य के पास जो है अवस्थित है। दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन दिया देखिए हुडको झील, ध्यान रखिए हुडको झील दोस्तों जमशेदपुर में आप लोग का जो है स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए, सतवागन, सतवागन जलप्रपात झारखंड राज्य के किस जिले में अवस्थित है? सतवागन जलप्रपात झारखंड राज्य के किस जिले में अवस्थित है? इस क्वेश्चन का देखिए सही आंसर उसमें कोडरमा। ये क्वेश्चन नंबर आप लोग ध्यान रखिए क्वेश्चन नंबर नाइन है, राइट आंसर का देखिए इसमें कोडरमा, ठीक है। दोस्तों ध्यान रखिए यहाँ पर जो है हजारीबाग दोस्तों देखिए आप लोग ऑप्शन में दिया हजारीबाग, जो कि हजारीबाग में जो है सूरजकुंड आप लोग का जो है देखिए जलप्रपात स्थित है, ठीक है। हजारीबाग में सूरजकुंड जलप्रपात स्थित है। और दोस्तों यहाँ पर देखिए जैसे कि आप लोग जो है एक और दोस्तों हजारीबाग में बोकारो जलप्रपात भी स्थित है, ठीक है। एक और आप लोग का यहाँ जलप्रपात स्थित है जो कि बोकारो, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा हजारीबाग में सूरजकुंड जलप्रपात, बोकारो जलप्रपात जो आप लोग का स्थित है हजारीबाग में। रामगढ़ की यहाँ पर देखिए बात करें तो रामगढ़ में जो है रजरप्पा जलप्रपात स्थित है, ठीक है। चतरा यहाँ पर देखिए चतरा यहाँ पर दिया हुआ है जो कि चतरा में कौन कौन से जलप्रपात है, गोवा, तमासीर, फिर दोस्तों मालूदह, डुमेर सुमेर, केरीदह आप लोग का देखिए चतरा जिला में आप लोग का स्थित है इन सभी जलप्रपात। आइए अगला दोस्तों देखिए अगला क्वेश्चन है, झारखंड राज्य के किस भाग में महाद्वीपीय प्रकार की जलवायु का प्रभाव होता है? इसका देखिए सही आंसर डी नंबर, ठीक है, यानी उत्तरी भाग और उत्तर पश्चिमी भाग ये दोनों ही आप लोग का देखिए सही आंसर होगा, ठीक है। झारखंड राज्य के किस भाग में महाद्वीपीय प्रकार की जलवायु का प्रभाव होता है, तो उत्तरी भाग और उत्तर पश्चिमी भाग ये दोनों ही ऑप्शन अब इसमें दोनों ही आप लोग का देखिए सही आंसर होगा, यानी डी नंबर आप लोग का जो है राइट आंसर होगा। दोस्तों आप लोग इसमें ध्यान रखिएगा महाद्वीपीय प्रकार की जो है जलवायु का भाग है, इसमें दोस्तों यहाँ पर जो वर्षा होती है, यहाँ पर देखिए आप लोग का जो है एक सौ चौदह सेंटीमीटर से लेकर के एक सौ सत्ताईस सेंटीमीटर तक यहाँ पर जो है वर्षा होती है, ठीक है। इस प्रकार की जलवायु प्रदेश की जो है प्रमुख विशेषता क्या है कि ठंडे के मौसम में अत्यधिक ठंडा पड़ता है और गर्मी के मौसम में दोस्तों अत्यधिक गर्मी पड़ती है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
ये देखिए क्वेश्चन नंबर आप लोग का दोस्तों देखिए इलेवन है, ठीक है, ये ध्यान रखिए, ये क्वेश्चन नंबर आप लोग का इलेवन है। झारखंड के किस क्षेत्र में रेतली मिट्टी अधिक अधिकता पाई जाती है? रेतली मिट्टी की अधिकता पाई जाती है, ऐसे कौन से क्षेत्र है दोस्तों? देखिए इसका सही आंसर होगा बी नंबर, जो कि हजारीबाग एवं धनबाद। ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप लोग का जो है रेतली मिट्टी की अधिकता कहाँ पर अधिक पाई जाती है? अधिक अधिकतर दोस्तों हजारीबाग एवं धनबाद में। आप लोग ध्यान रखिएगा दोस्तों, इस मिट्टी में जो है मोटे अनाजों की जो है कृषि की जाती है, ठीक है। रेतली मिट्टी में जो है मोटे अनाजों की कृषि की जाती है। दोस्तों झारखंड में आप लोग का जो है कुल मिलाकर छः प्रकार की मिट्टियाँ हैं, जिसमें रे, रेतली मिट्टी के आपको बा, आपके बा, आपको देखिए हम बता चुके हैं रेतली मिट्टी के बारे में। दूसरा रेतली मिट्टी आप लोग का देखिए लाल मिट्टी दोस्तों, जो कि सर्वप्रमुख मिट्टी माना जाता है झारखंड की। देखिए छोटा नागपुर पठार क्षेत्र में यह फैला हुआ है और दोस्तों छोटा नागपुर क्षेत्र में देखिए नाइन्टी प्रतिशत भाग पर देखिए लाल मिट्टी पाई जाती है। इस मिट्टी में दोस्तों ज्वार, बाजरा, रागी, गन्ना, मूंगफली की कृषि की जाती है, ठीक है। दूसरा दोस्तों देखिए काली मिट्टी आप लोग ध्यान रखिएगा, जो कि राजमहल पहाड़ी क्षेत्र में देखिए इस इस मिट्टी का विस्तार है। इस मिट्टी में दोस्तों देखिए कपास की खेती मतलब अत्यंत अत्यंत उपयोगी माना जाता है कपास की खेती को, ठीक है। लेकिन राजमहल क्षेत्र में दोस्तों धान एवं चना की देखिए खेती की जाती है काली मिट्टी से। लेटराइट मिट्टी दोस्तों तीसरा नंबर का आप लोग देखिए लेटराइट मिट्टी है, जो कि देखिए पलामू का दक्षिणी क्षेत्र में, रांची का पश्चिमी क्षेत्र में, संथाल परगना क्षेत्र में, पूर्वी राजमहल क्षेत्र में, सिंहभूम का देखिए धालभूम क्षेत्र में यह मिट्टी जो फैला हुआ है दोस्तों, ठीक है। इस मिट्टी में चावल तथा मोटे अनाज की जो है कृषि की जाती है लेटराइट मिट्टी से। आप लोग ध्यान रखिएगा दोस्तों, सारा चीज़ आप लोग देखिए रिवीजन कराया जा रहा है आप लोगों को। रेतली रेतली मिट्टी दोस्तों देखिए आप लोग को हम बता चुके हैं। जलोढ़ मिट्टी दोस्तों क्वेश्चन ये मिट्टी, मिट्टी नंबर देखिए पांचवा मिट्टी है जलोढ़ मिट्टी, जो कि देखिए ध्यान रखिएगा संथाल परगना क्षेत्र में जो है इस मिट्टी का विस्तार है। इस मिट्टी में दोस्तों धान एवं गेहूँ की देखिए खेती की जाती है। अभ्रक मूलक मिट्टी की बात करें तो कोडरमा, मांडू, झुमरी तिलैया, बड़का गाँव में जो है मिट्टी फैला हुआ है, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। राज्य में देखिए रेशम आधारित उत्पादों के विकास हेतु झारक्राफ्ट का गठन किस वर्ष किया गया है? राज्य में रेशम आधारित उत्पादों के विकास हेतु झारक्राफ्ट का गठन किस वर्ष किया गया है आपको बताना है। ये क्वेश्चन नंबर ध्यान रखिएगा ट्वेल्व है। देखिए इस क्वेश्चन का आप लोग का जो है सही आंसर क्या होगा, ये क्वेश्चन नंबर देखिए ट्वेल्व है दोस्तों। इसका देखिए ध्यान रखिएगा आप लोग जो है इसका 2006 इसमें देखिए राइट आंसर होगा, ठीक है। ध्यान रखिएगा रेशम आधारित उत्पादों के जो है विकास हेतु सन 2006 में राज्य सरकार द्वारा झारखंड सिल्क टेक्सटाइल एवं हैंडीक्राफ्ट डेवलपमेंट कॉरपोरेशन यानी झारक्राफ्ट का गठन किया गया 2006 में, ठीक है। दोस्तों देखिए झारक्राफ्ट द्वारा जो है झारखंड के चार जिलों में, ठीक है, झारक्राफ्ट द्वारा झारखंड के चार जिलों में रेशम पार्कों की स्थापना की गई है। तसर रेशम के उत्पादन की जो है दृष्टि से झारखंड का जो है देश में स्थान प्रथम स्थान है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, तसर रेशम के उत्पादन की दृष्टि से झारखंड का देश में स्थान प्रथम है। यहाँ पर दोस्तों देश का जो है सिक्सटी प्रतिशत तसर रेशम देखिए उत्पादन किया जाता है। रांची के नगड़ी में जो है भारत सरकार द्वारा ध्यान रखिएगा तसर अनुसंधान केंद्र स्थापना की गई है रांची के नगड़ी में, ठीक है। रांची के जो है नगड़ी में भारत सरकार द्वारा तसर अनुसंधान केंद्र स्थापना की गई है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, झार क्राफ्ट सॉरी झार पार्क है ये, ठीक है। पिछले हम लोग देखे थे झार क्राफ्ट देखे थे, यहाँ देख रहे हैं झार पार्क देख रहे थे। झार पार्क के तहत शामिल निम्न में से कौन सा पार्क रांची में अवस्थित नहीं है? तो देखिए सो आपको बताना है झार पार्क के तहत शामिल इनमें से कौन सा पार्क रांची में अवस्थित नहीं है। इसका देखिए सही आंसर क्या होगा, ध्यान रखिए ये क्वेश्चन नंबर आप लोग को देखिए थर्टीन है। देखिए कुल मिलाकर दोस्तों आप लोग का जो है दस पार्क है। झार पार्क के झारखंड झारखंड में दोस्तों झार पार्क झारखंड सरकार द्वारा जो है पार्कों के पार्कों एवं बगीचा के जो है प्रबंधन एवं विकास हेतु झार पार्क का देखिए गठन किया गया, ठीक है। झार पार्क के दोस्तों झार पार्क के अंतर्गत जो है दस पार्क आते हैं। बिरसा मुंडा जैविक उद्यान आप लोग का देखिए आ जाएगा जो कि रांची में स्थित है। दीनदयाल पार्क दोस्तों देखिए रांची में स्थित है, ठीक है। नक्षत्र वन दोस्तों ध्यान रखिएगा रांची में स्थित है। सिद्धू कानू पार्क दोस्तों जो कि रांची में स्थित है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों और भी और कौन कौन सा पार्क है जो कि ध्यान रखिए, ऑक्सीजन पार्क ध्यान रखिए जो कि रांची में स्थित है, ठीक है। उसके बाद ये देखिए रांची में आप लोग का स्थित है। सिद्धू कानू पार्क देखिए रांची में भी है और दुमका में भी है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद दोस्तों आप लोग ये भी और, और कौन सा पार्क है, श्री कृष्ण पार्क जो कि दोस्तों आप लोग ध्यान रखिएगा रांची में स्थित है। शहीद निर्मल महतो पार्क जो कि ध्यान रखिएगा हजारीबाग में स्थित है। अंबेडकर पार्क दोस्तों जो कि दोस्तों ध्यान रखिएगा सिल्ली में आप लोग का देखिए स्थित है अंबेडकर पार्क। और दोस्तों और दोस्तों ध्यान रखिएगा देखिए घोड़ाबंदी थीम पार्क देखिए जो कि जमशेदपुर में स्थित है। और इस और दोस्तों सिद्धू कानू पार्क जो आप लोग का देखिए दुमका में स्थित है। इस तरह करके दोस्तों आप लोग का जो है कुल मिला करके दस पार्क आप लोग का जो है देखिए स्थित है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसमें बताया जा रहा है झार पार्क के तहत जो है निम्न में से कौन सा पार्क रांची में अवस्थित नहीं है। तो बिरसा मुंडा जैविक उद्यान दोस्तों जो कि हम आपको बता चुके हैं रांची में स्थित है। ये भी देखिए सिद्धू कानू पार्क रांची में स्थित है। अंबेडकर पार्क दोस्तों जैसे हम आपको कहाँ पर बताएं देखिए सिल्ली में स्थित है, या दोस्तों देखिए सिल्ली में स्थित है। ऑक्सीजन पार्क देखिए आप लोग का जो है रांची में स्थित है, यानी देखिए सी नंबर आप लोग का ऑप्शन देखिए इसमें सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए खुला कृषि क्या है, ये क्वेश्चन नंबर देखिए आप लोग का ये फोर्टीन है। खुला कृषि के बारे में बात हो रही है, खुला कृषि क्या है तो ध्यान रखिएगा झारखंड में स्थानीय कृषि का नाम देखिए खुला कृषि है। तो दोस्तों कुछ हम महत्वपूर्ण तत्व मतलब इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाह रहे हैं कृषि के बारे में, ध्यान रखिएगा। जैसे कि राज्य की जो है प्रमुख फसल दोस्तों ध्यान ध्यान रखिए धान है, ठीक है। कुल सिंचित भूमि दोस्तों कितना है आप लोग का झारखंड के देखिए तीन लाख हेक्टेयर जो है कुल सिंचित भूमि है, जो कि दोस्तों बारह पॉइंट तिहत्तर प्रतिशत के बराबर है, ठीक है। और आप लोग ये भी ध्यान रखिए कि कुल कृषि योग्य भूमि जो है आप लोग का झारखंड में कितनी है, तो अड़तीस लाख हेक्टेयर देखिए कुल कृषि योग्य भूमि है झारखंड में। सिंचाई के साधन दोस्तों झारखंड में क्या क्या है, तो कुआं है, तालाब है, नहर है, नलकूप है, ये सभी देखिए सिंचाई के साधन है झारखंड की। अगला क्वेश्चन देखिए, उत्तरी कोयल परियोजना से झारखंड के निम्न में से कौन से जिले लाभान्वित होंगे?
क्वेश्चन नंबर आप लोग का ध्यान रखिएगा फिफ्टीन है, तो उत्तरी कोयल परियोजना से झारखंड के निम्न में से कौन से जिले लाभान्वित लाभान्वित होंगे? देखिए बी नंबर इसमें राइट आंसर होगा, पलामू एवं गढ़वा इसमें जो है देखिए सही आंसर होगा। ठीक है, आप लोग ध्यान रखें इसमें इस क्वेश्चन का आप लोग का सही आंसर क्या होगा, पलामू एवं गढ़वा। देखिए ध्यान, इस परियोजना के तहत जो है गढ़वा जिले के कुटु कुटकू, ठीक है, तो हम लिख दे रहे हैं तो देखिए गढ़वा जिले के जो है कुटकू नामक स्थान पर एक बांध एवं विद्युत गृह निर्मित किया जाना है। पलामू एवं गढ़वा में देखिए उत्तरी कोयल परियोजना जो है झारखंड के निम्न में से कौन सा जिला लाभान्वित है, पलामू एवं गढ़वा इसमें सही होगा। इस परियोजना के तहत दोस्तों गढ़वा जिले के जो है कुटकू नामक स्थान पर एक बांध एवं विद्युत गृह निर्मित किया जाना है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ये सिक्सटीन है, झारखंड में इनमें से कौन सी कोयला परियोजना का संचालन विश्व बैंक के सहयोग से किया जा रहा है? देखिए झरिया परियोजना राइट आंसर हो जाएगा, रजरप्पा परियोजना ये भी सही होगा, कतरास परियोजना ये भी सही होगा, उपरोक्त सभी कथन इसमें देखिए सही आंसर होगा। इसके अलावा दोस्तों ध्यान रखिएगा आप लोग का जो है राजमहल राजमहल परियोजना, दामोदर दामोदर परियोजना आप लोग का देखिए ये सब परियोजना जो है मतलब कुल मिलाकर देखिए पांच परियोजनाएं जो है ध्यान रखिएगा जो कि कोयला परियोजना का जो संचालन विश्व बैंक की सहायता से किया जा रहा है। कुल कुल मिलाकर पाँच परियोजना जो कि झरिया है, रजरप्पा है, कतरास है, राजमहल है और दामोदर है। ठीक है, झारखंड के दोस्तों ध्यान, झारखंड को जो है खनिज से प्राप्त कुल राजस्व का पचहत्तर प्रतिशत दोस्तों, ठीक है, पचहत्तर प्रतिशत हिस्सा जो है केवल कोयला से प्राप्त होता है। ठीक है, झारखंड को जो है खनिज से प्राप्त कुल राजस्व का पचहत्तर प्रतिशत हिस्सा केवल कोयला से प्राप्त होता है। उत्पादन की दृष्टि से दोस्तों देखा जाए तो झारखंड का सबसे बड़ा कोयला खान झरिया, ठीक है, उत्पादन की दृष्टि से झरिया है। और दोस्तों ध्यान रखिएगा आप लोग का जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से बात करें तो देखिए सबसे बड़ा खान आप लोग का जो है कर्णपुरा है। झारखंड का सर्वप्रथम कोयला खनन का जो है काम दाम, दामोदर घाटी निगम क्षेत्र के अंतर्गत देखिए झरिया में आरंभ हुआ। ठीक है, ध्यान रखिएगा दोस्तों झारखंड का जो है सर्वप्रथम कोयला खनन का जो है काम दामोदर घाटी निगम क्षेत्र के अंतर्गत झरिया में आरंभ हुआ। ठीक है, झरिया जो है दोस्तों आप लोग का कहाँ पर स्थित है? धनबाद में। ठीक है, झरिया जो है आप लोग का धनबाद में स्थित है। ध्यान रखिएगा यहाँ से जो है कोयले का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है। झारखंड देखिए भारत में सर्वाधिक कोयला उत्पादक राज्य राज्य है दोस्तों। ठीक है, झारखंड जो है भारत में सर्वाधिक कोयला उत्पादक राज्य है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से देखिए कौन सा झारखंड राज्य में औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण है? इनमें से कौन सा झारखंड राज्य में औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण है? देखिए इसका सही आंसर क्या होगा?
रियाड, बियाड, ए, देखिए ए आर्ड, ठीक है, ये तीनों ही तीनों ही आप लोग का जिसमें देखिए सही आंसर होगा। इसके अलावा एक और आता है दोस्तों, ध्यान रखिएगा S P I A D A, ठीक है, इसके अलावा ये भी आता है। तो दोस्तों फुल फॉर्म हम लोग यहाँ पर कुल मिलाकर देखिए चार जो है ध्यान रखिए औद्योगिक क्षेत्र प्राधिकरण है झारखंड में। रियाड दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, रियाड जिसका जिसका हम लोग देखिए फुल फॉर्म फुल फॉर्म की बात करें ध्यान Ranchi industrial area development authority जो है आप लोग का रियाड का फुल फॉर्म आ जाएगा। बीआड का दोस्तों हम लोग यहाँ पर देखें तो देखिए ध्यान रखिए Bokaro industrial area development authority, ठीक है। यहाँ पर देखिए एआर्ड का बात करें तो ध्यान रखिएगा Adityapura India industrial area development authority, ठीक है। और एक दोस्तों यहाँ पर देखिए S P I A D A S P I A D A, ठीक है। तो ध्यान रखिए इसका फुल फॉर्म की बात करें तो Santhal Pargana industrial area development authority है। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, झारखंड राज्य के इनमें से किस जिले में central institute of plastic engineering and technology की स्थापना किया जाना प्रस्तावित है? देखिए इसका सही आंसर दोस्तों देवघर, ठीक है, प्रस्तावित आप लोग को यहाँ पर देखिए देवघर में है, ठीक है, लेकिन दोस्तों रांची से पहले पहले से ही स्थित है रांची में, ठीक है। Central institute of plastic engineering and technology आप लोग का देखिए रांची में पहले से ही स्थापना किया गया है, लेकिन दोस्तों अब जो है देवघर में देखिए प्रस्तावित है, बनाया जाना है वहाँ पर, ठीक है। राज्य सरकार ने जो है देवघर को प्लास्टिक हब के रूप में देखिए विकसित करने का विकसित करने की योजना जो है तैयारी की है। इसके लिए राज्य सरकार के देवघर जिले में देखिए 150 एकड़ 150 एकड़ भूमि पर दोस्तों यहाँ पर जो है 120 करोड़ रुपए की लागत से प्लास्टिक पार्क की स्थापना किया जाना है। देखिए क्वेश्चन नंबर ये 19 है, झारखंड राज्य के इनमें से किन स्थानों पर देखिए ग्लाइडिंग सेंटर की व्यवस्था है? तो ग्लाइडिंग सेंटर दोस्तों देखिए दुमका, धनबाद, हजारी, जमशेदपुर, इसमें इन ये तीनों ही आप लोग का जो है राइट आंसर होगा। उपरोक्त सभी कथन इसमें देखिए सही आंसर होगा। आप लोग दोस्तों ध्यान रखिएगा ग्लाइडिंग सेंटर यानी सो लैंडिंग और फ्लाइंग यहाँ जो है झारखंड की झारखंड में सो रांची तथा जमशेदपुर में पहले से ही पहले से ही है, ठीक है। उड्डयन तथा ग्लाइडिंग सेंटर जो है रांची तथा जमशेदपुर में पहले से ही सुविधा उपलब्ध है। दुमका तथा धनबाद में सो देखिए राज्य सरकार ने जो है ग्लाइडिंग सेंटर की स्थापना मतलब की है तथा गिरिडीह और बोकारो में जो है दोस्तों देखिए ग्लाइडिंग सेंटर विकसित किया जा रहा है अभी। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग का देखिए, झारखंड राज्य में किस वर्ष इन झारनेट यानी सो Jharkhand state wide area network की स्थापना की गई थी? तो देखिए इसका सही आंसर होगा दोस्तों ध्यान रखिएगा 2005-6 आप लोग का जो इसमें राइट आंसर होगा। चलिए आप लोग का ऑप्शन दिया हुआ 2006, तो यहाँ पर देखिए सी नंबर आप लोग का जो है राइट आंसर होगा। या देखिए राज्य के जो है सभी जिलों में उपलब्ध है। दोस्तों एक ऑप्शन दिया हुआ देखिए 2001, तो इसके बारे में थोड़ा बात कर लें। यहाँ पर ध्यान रखिएगा वर्ष 2001 में जो है झार झारखंड डाक सर्कल की स्थापना की गई थी। झारखंड में डाक यहाँ पर देखिए डाक घर मतलब कितना उपलब्ध है, तो तीन हज़ार चौरानवे दोस्तों देखिए झारखंड में डाकघरों की संख्या है। क्वेश्चन नंबर देखिए 21, झारखंड की राजधानी रांची में एचईसी को इनमें से किसके द्वारा देखिए विद्युत की आपूर्ति की जाती है?
तो देखिए इसमें सही आंसर उसमें पतरातू, ठीक है, पतरातू ताप विद्युत गृह इसमें जो है राइट आंसर होगा, जो कि इसमें ध्यान रखिए पतरातू ताप विद्युत गृह जो कि इसमें देखिए रामगढ़ में अवस्थित है। और यह संयंत्र दोस्तों ध्यान रखिएगा जो रूस के सहयोग से देखिए चौथी पंचवर्षीय योजना के दौरान 1973 में देखिए स्थापित किया गया है, ठीक है। तो पतरातू आप लोग का जो है पतरातू ताप विद्युत गृह की स्थापना सो उन्नीस सौ तिहत्तर में स्थापना की गई थी और जो कि यहाँ से दोस्तों 840 मेगावाट यहाँ पर देखिए विद्युत उत्पादन किया जाता है, ठीक है, 840 मेगावाट का। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर आप लोग का ट्वेंटी टू है, झारखंड उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने हेतु निम्न में से कौन सी प्रक्रिया देखिए अपनाई जाएगी? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ध्यान रखिए सी नंबर, ठीक है, उस विधि से हटाया जाएगा जिस विधि से सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को देखिए हटाया जाता है। ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, देखिए निम्नलिखित भाषाओं में से कौन सी भाषा झारखंड के आदिवासी समुदाय से विलुप्त हो गई है? तो देखिए इसका सही आंसर होगा असुरी, जो कि असुरी जनजाति से देखिए संबंधित है, ठीक है। इसे बोलने वालों की संख्या तो देखिए अभी जो है दोस्तों ध्यान रखिए अभी बोलने वालों की कुछ हजारों आ, कुछ हजार संख्या में देखिए यह जो है बचा हुआ है, ठीक है। असुरी जो कि इसमें विलुप्त प्राय जनजाति है, विलुप्त मतलब भाषा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर आप लोग का ट्वेंटी थ्री है, ये सॉरी ये ट्वेंटी फोर रहेगा, ठीक है, ट्वेंटी फोर क्वेश्चन है क्योंकि ट्वेंटी थ्री हम लोग यहाँ पर देख चुके हैं। ये ट्वेंटी फोर क्वेश्चन है, देखिए सोहराय चित्रकारी इनमें से किस जिले में सर्वाधिक प्रचलित है? तो सोहराय चित्रकारी दोस्तों किस जिले में देखिए सर्वाधिक प्रचलित, हजारीबाग देखिए इसमें जो है राइट आंसर होगा। आप लोग ध्यान रखें तो यह जो चित्रकारी सोहराय पर्व से जुड़ी हुई है, ठीक है। यह चित्रकारी देखिए वर्षा ऋतु के बाद घरों में लिपाई पुताई से जो है शुरू होती है। ध्यान रखिए दोस्तों यह जो है आप लोग का जो चित्रकारी है वर्षा ऋतु के बाद, ठीक है, घरों में जो है लिपाई पुताई से शुरू होती है। इसमें देखिए आप लोग का जो है दो प्रमुख शैलियाँ हैं इस चित्रकारी में, दो प्रमुख शैलियाँ हैं, ठीक है। कौन कौन से? एक है दोस्तों आप लोग का जो है देखिए मंजू मंजू सोहराय, ठीक है, एक है आप लोग का मंजू सोहराय, दूसरा है दोस्तों आप लोग का जो है कुर्मी सो देखिए कुर्मी सोहराय, ठीक है, दूसरा आप लोग का जो है कुर्मी सोहराय। ये दो प्रमुख शैलियाँ हैं। सोहराय तथा कोहबर चित्रकला को जो है 2020 में जियो टैग प्रदान किया गया था, ठीक है। ये दो चित्रकारी है देखिए सोहराय और कोहबर, मतलब दो चित्रकारी है, ठीक है। इनको देखिए जियो टैग प्राप्त हुआ है 2020 में, ध्यान रखिएगा इसका। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आप लोग का देखिए 25 है, झारखंड में किस स्थान पर देखिए फागुन शिवरात्रि के अवसर पर कुंडा मेला का आयोजन किया जाता है? देखिए इसमें सही आंसर आप लोगों का प्रतापपुर चतरा आप लोगों का होगा राइट आंसर, बी नंबर होगा सही आंसर। इस मेला का देखिए आयोजन पशु मेला के रूप में किया जाता है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं झारखंड के किस स्थान पर फागुन शिवरात्रि के अवसर पर कुंडा मेला का आयोजन किया जाता है, तो ध्यान रखिएगा इस मेला का जो है दोस्तों आयोजन पशु मेला के रूप में किया जाता है। अगले क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोग का देखिए ये रहा, क्वेश्चन नंबर आप लोग का ट्वेंटी सिक्स है।
इनमें से कौन सा पर्व माल पहाड़िया, इनमें से कौन सा पर्व माल पहाड़िया जनजाति द्वारा फसल की कटाई पर मनाया जाता है? तो देखिए फसल की कटाई के समय से माल पहाड़िया द्वारा जो है कौन पर कौन सा पर्व देखिए मनाया जाता है, इसका जो है सही आंसर होगा ए नंबर, ठीक है, गांगी आड़िया जो है देखिए सही आंसर होगा। माल पहाड़िया द्वारा जो है फसल के कटाई के समय मनाया जाता है गांगी आड़िया, ठीक है। दोस्तों ध्यान रखिएगा जो है भादो भादो महीना में, ठीक है, भादो माह में जो है नई फसल काटने पर मनाया जाता है यह पर्व। गांगी अड़िया जो है भादो महीना में नई फसल काटने पर जो है मनाया जाता है, ठीक है। दोस्तों आप लोग का देखिए ऑप्शन दिया है पोटो सरना, ठीक है, पोटो सरना देखिए खड़िया जनजाति में ही, खड़िया जनजाति में मनाया जाता है, ठीक है, ध्यान रखिए खड़िया जनजाति में बैसाख महीना में देखिए मनाए जाने वाला यह पर्व है। देवताओं के नाम पर जो है भैंसा, भेड़ तथा पांच मुर्गी को जो है यहाँ पर देखिए बलि दिया जाता है। देखिए आप लोग ऑप्शन दिया हुआ है जाडोकोरा पूजा है, ठीक है, जाडकोरा, जाडकोरा पूजा है, तो ध्यान रखिए जाडकोरा पूजा सो खड़िया जनजाति में ही मनाया जाता है। इस पूजा को देखिए, इस पूजा को ध्यान रखिए सो मतलब जो क्या है कि इस इस पूजा को भी मतलब कालो नामक, ठीक है, कालो कालो नामक पुजारी द्वारा देखिए यह पूजा संपन्न कराया कराया जाता है। पशुओं की रक्षा के लिए देखिए जो है मनाया जाता है जाडकोरा पूजा, ठीक है, कालो। देखिए अगला क्वेश्चन आप लोग का ट्वेंटी सेवन है कि नगाड़ा के बारे में इनमें से जो है कौन सा कथन सत्य नहीं है। देखिए नगाड़ा जो है, नगाड़ा के बारे में आपको बताना है इनमें से जो है कौन सा कथन सत्य नहीं है। Question number twenty seven A number सही आंसर होगा, ठीक है। नगाड़ा का प्रयोग देखिए केवल आदिवासी द्वारा किया जाता है, सदानों द्वारा नहीं है, बिल्कुल देखिए गलत होगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए कौन सा कथन यहाँ पर जो है सत्य नहीं है बोला है, तो यहाँ पर देखिए ये कथन जो आप लोग का देखिए सत्य नहीं है, ठीक है। तो ध्यान रखिए इसमें नगाड़ा जो है देखिए संथाल परगना में नगाड़ा को जो है टमाक, ठीक है, नगाड़ा को दोस्तों ध्यान रखिए क्या, तो देखिए टमाक के रूप में देखिए जाना जाता है, टमाक नाम से देखिए जाना जाता है संथाल परगना में, ठीक है। नगाड़ा, नगाड़ा भी देखिए झारखंड का जो है प्रमुख वाद्य है। और बाकी दोस्तों यहाँ पर देखिए पूरा डिटेल आप लोगों का दिया हुआ है, देखिए आकार के आधार पर देखिए यह जो है बड़ा, माध्यम तथा छोटा तीन प्रकारों का होता है, ठीक है। इसे केवल इसे देखिए जो है कटहल के पेड़ के गुंबदकार खोल के सिरों पर भैंस या बकरी का जो है चमड़ा मढ़कर तैयार किया जाता है। अगले क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, अगला क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, देखिए आप लोग का, आप लोग को मैचिंग करना है यहाँ पर। देखिए झारखंड के निम्नलिखित लोकनाट्य का उनकी विशेषताओं के साथ देखिए आप लोग को जो है मिलान करना है। भाकुली वंका दिया, सामा चकेवा है और कीर्तनिया दिया हुआ है। आप लोग को देखिए विशेषता कौन सा है, किसका विशेषता है, देखिए आप लोग को मैचिंग करना है। ये क्वेश्चन ध्यान रखिए ट्वेंटी एट है, ट्वेंटी एट का क्वेश्चन दोस्तों जो कि आप लोग का सी नंबर राइट आंसर का ध्यान रखिएगा। कौ का आप लोग का देखिए दो आएगा, यानी बकुली वंका दोस्तों जो कि वैवाहिक जीवन को दर, प्रदर्शन करता है। खो का देखिए आप लोग का देखिए यहाँ पर एक आएगा, यानी सामा चकेवा जो भाई बहन का प्रेम का प्रदर्शन है। और कीर्तनिया दोस्तों जो कि कृष्ण की लीलाओं का प्रदर्शन है।
देखिए अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस नृत्य के दौरान सर्पाकार आकार का नृत्य किया जाता है? तो देखिए इसका सही आंसर ऑप्शन डोयोर नृत्य, बी नंबर देखिए इसमें जो है राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन देखिए, इनमें से जो है किस लोकगीत का गायन वर्षा ऋतु के, वर्षा ऋतु में देव स्थानों में किया जाता है? तो देखिए इसका सही आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर आप लोग का देखिए थर्टी है, ध्यान रखिएगा डी नंबर राइट आंसर, जो कि ढेर धरा इसमें देखिए राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए सुन लो यहाँ पर देखिए बात करते हैं, यहाँ पर देखिए आप लोग का जैसे ऑप्शन दिया उसमें झूमर, ठीक है, झूमर जैसे यह इस गीत को देखिए विभिन्न त्योहारों जैसे कि जितिया, सोहराय, कर्मा आदि में देखिए जो है अवसर पर झूमर राग में जो है गाया जाता है झूमर। ठीक है, अगले क्वेश्चन यहाँ पर देखिए आप लोग का देखिए मतलब आप देखिए ऑप्शन दिया हुआ है झंझाइन दोस्तों, झंझाइन देखिए जन्म संबंधी संस्कार के अवसर पर देखिए स्त्रियों द्वारा गाया जाने वाला, ठीक है, या स्त्रियों द्वारा गाया जाता है। उदासी है दोस्तों, ध्यान रखिए उदासी जो है देखिए यह नृत्यहीन गीत है, यह गर्मी के समय में देखिए गाया जाता है। देखिए अगला क्वेश्चन है, पंचकोट के किले की पट्टिकाओं पर इसके निर्माण का वर्ष अंकित है। तो आपको बताना है इसमें देखिए कौन सा सही आंसर होगा। देखिए सी नंबर जो कि सोलह सौ ईस्वी राइट आंसर होगा। थर्टी टू देखिए बिरहोर जनजाति के धार्मिक प्रधान को क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा नाय, ठीक है, सी नंबर आप लोग का देखिए राइट आंसर होगा। थर्टी थ्री देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, मुंडा जनजाति के संबंध में निम्न में से देखिए कौन सा कथन असत्य की बात हो रही है? तो मुंडा जनजाति द्वारा देखिए पशु पूजा हेतु आयोजित त्यौहार को कर्मा कहा जाता है, बिल्कुल दोस्तों गलत है, यानी सी नंबर देखिए इसमें जो है सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन देखिए थर्टी फोर, झारखंड राज्य में किस वर्ष स्टार्टअप नीति की घोषणा की गई है? तो देखिए 2016 में जो है झारखंड राज्य में स्टार्टअप नीति की जो है घोषणा की गई है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, छोटानागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 की धारा 46 के तहत कोई रैयत किसी बंधकदार को अपनी जोत भुगत बंद बंधक कर सकता है, जो आपको बताना है यहाँ पर कौन सा ऑप्शन देखिए सही होगा। क्वेश्चन नंबर ये थर्टी फाइव है, देखिए डी नंबर ए नंबर इसमें जो है आप लोग का देखिए राइट आंसर होगा। बिहार और उड़ीसा सहकारी समितियां अधिनियम 1935 के अधीन पंजीकृत हो, ठीक है, यानी ए नंबर देखिए इसमें जो है सही आंसर होगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, बिरजिया जनजाति की स्वशासन व्यवस्था के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन देखिए असत्य की बात हो रही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखिए इसका सही आंसर होगा डी नंबर, इन उपरोक्त सभी कथन इसमें देखिए सही बता रहा है। इस जनजाति में देखिए पंचायत व्यवस्था का मुखिया किसी गणमान्य व्यक्ति को मना बनाया जाता है। इस जनजाति की देखिए जातीय पंचायत में बेगा, बेसरा, धावक तथा गांव को जो है सम्मानित बुजुर्ग शामिल होते हैं, ठीक है। इस जनजाति के सभी मा, मामलों का निष्, निष्पादन देखिए जातीय पंचायत द्वारा जो है किया जाता है। अगले क्वेश्चन देखिए थर्टी सेवन, रामगढ़ में किस वर्ष सेना छावनी बनाया गया? तो ये क्वेश्चन नंबर ये थर्टी सेवन देखिए सही आंसर होगा बी नंबर जो कि सत्रह सौ अस्सी राइट आंसर होगा। थर्टी एट देखिए आदिवासी महासभा के दूसरे अधिवेशन के दौरान जयपाल सिंह मुंडा ने इनमें से किसके निर्माण का आग्रह सरकार से किया था? क्वेश्चन नंबर ये थर्टी एट है, देखिए इसका सही आंसर होगा बी नंबर दोस्तों जो कि पृथक गवर्नर का प्रांत।
थर्टी नाइन देखिए, इनमें से किस व्यक्ति को संथाल का देवदूत कहा जाता है? ये क्वेश्चन नंबर देखिए थर्टीन थर्टी नाइन है, इसमें राइट आंसर होगा दोस्तों आप लोग का सी नंबर, जो कि doctor Andrew Campbell. Question forty देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान देवघर से निम्न में से कौन सी पत्रिका का संपादन किया गया? क्वेश्चन नंबर ये फोर्टी है, देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा बी नंबर, जो कि साइक देखिए साइक्लो स्टाइल बुलेटिन सही आंसर होगा। क्वेश्चन फोर्टी वन देखिए, एक मई उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में महात्मा गांधी ने इनमें से किस नेता के साथ रांची में बैठक की थी? क्वेश्चन नंबर ये फोर्टी वन है, देखिए राइट आंसर होगा डी नंबर, यानी सो श्री देखिए सी राजगोपालचारी सही होगा, अरुण असफ अली, अरुणा असफ अली, ठीक है, फिर जमुनालाल बजाज, ये तीनों ही आप लोग का जो है सही आंसर होगा। फोर्टी टू देखिए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान सैनिकों द्वारा पुरुलिया में विद्रोह करने पर वहां का उपायुक्त जी एन ओकास भागकर कहाँ चला गया? क्वेश्चन नंबर ये फोर्टी टू है, देखिए इसका सही आंसर होगा बी नंबर, देखिए रानीगंज सही आंसर होगा। फोर्टी थ्री देखिए, छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम कब लागू किया गया? तो क्वेश्चन नंबर ये फोर्टी थ्री है, देखिए ए नंबर सही आंसर होगा, यानी ग्यारह नंबर उन्नीस सौ आठ इसमें जो है राइट आंसर होगा। फोर्टी फोर देखिए, संथाल विद्रोह के बाद किसी आ, किस तिथि को देखिए नाना रेगुलेशन नामक अलग जिला का निर्माण किया गया? ये क्वेश्चन नंबर देखिए फोर्टी फोर है, सही आंसर होगा बी नंबर, यानी तीस नवंबर अठारह सौ छप्पन राइट आंसर होगा। फोर्टी फाइव देखिए, सत्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में किस अंग्रेज अधिकारी ने पलामू के राजा चित्रजीत राय को पराजित कर पलामू पर अधिकार कर लिया? बी नंबर देखिए इसका राइट आंसर होगा जो कि केमक। फोर्टी सिक्स देखिए, उदयनाथ सिंह के शासन के समय विष्णु सिंह इनमें से कहाँ का शासक था? तो फोर्टी सिक्स दोस्तों इस क्वेश्चन का देखिए राइट आंसर होगा बी नंबर जो कि रामगढ़। फोर्टी सेवन देखिए, पंद्रह सौ नब्बे ईस्वी में अकबर ने निम्न में से किसे बिहार झारखंड का सूबेदार नियुक्त किया था? फोर्टी सेवन देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा जो कि बी नंबर मान सिंह। फोर्टी एट देखिए, झारखंड राज्य में सर्वाधिक अनुसूचित जाति प्रतिशत वाला जिला आपको देखिए बताना है। ये क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है, डी नंबर सही आंसर होगा जो कि चतरा। फोर्टी नाइन देखिए, झारखंड में छावनी बोर्ड अवस्थित है, तो देखिए छावनी बोर्ड दोस्तों आप लोग का झारखंड में रामगढ़ में अवस्थित है। क्वेश्चन नंबर ये फिफ्टी दोस्तों अंतिम में, झारखंड के किस जिले में बेंटोनाइट नामक खनिज पाया जाता है? देखिए इसमें सही आंसर होगा सी नंबर जो कि साहिबगंज और पाकुड़ दोनों ही इसमें राय कथन आप लोग का जो है सही आंसर होगा। धन्यवाद।